Subscribe करिए SR Motoworld channel को और बेल आइकन भी दबाइए ताकि मेरी अपकमिंग वीडियोस आप सबसे पहले देख पाएँ। Welcome back दोस्तों, आप देख रहे हैं SR Motoworld और फिर मैं आया हूं एक नई वीडियो के साथ। तो आज की इस वीडियो में Review करने जा रहा हूं all new Bajaj Pulsar 150 twin disc ABS variant का। Twin disc मार्केट में पहले से अवेलेबल थी, लेकिन अब इसके साथ ही साथ मिलेगा आपको ABS, जो कि एंटी लॉक ब्रेकिंग सिस्टम होता है और सेफ्टी और ब्रेकिंग परफॉर्मेंस दोनों को इंप्रूव करेगा। मेरे रिव्यूज़ अगर आपको पसंद आते हैं तो इस चैनल को Subscribe का बटन दबाइए और वीडियो को लाइक भी करिए, क्योंकि रिव्यूज़ के साथ ही साथ इस चैनल पर आपको नॉलेज भी मिलेगी टू व्हीलर्स से रिलेटेड। लुक से स्टार्ट करें तो यहाँ लुक्स में कोई नए चेंजेस तो देखने को नहीं मिलते हैं। कलर स्कीम्स और डिकैल्स सेम मिलते हैं ओल्डर मॉडल से। डिज़ाइन बाइक का मस्कुलर है और एग्रेसिव भी है। फ्रंट वुल्फ आई हेडलैम्प देखने को मिलता है दो पायलट लैम्प्स के साथ। हेलोजन बल्ब इसमें मिलता है, LED नहीं मिलता। और जहाँ तक कि मेरा एक्सपीरियंस है, हेलोजन में रोशनी ज़्यादा अच्छी होती है LED के मुकाबले। रियर LED tail light देखने को मिलती है जो Pulsar सीरीज से आइडेंटिकल है और काफ़ी शार्प और स्लीक दिखती है। टैंक पर Pulsar का 3D लोगो और साइड पैनल पर फॉक्स कार्बन फिनिश देखने को मिलता है। अलॉय व्हील डिज़ाइन बाइक का सिंपल सोबर रखा है Bajaj ने, जो कि देखने में डिसेंट लगता है और ब्लैक अलॉय व्हील्स तो ऑल टाइम फेवरेट होते हैं। एग्जॉस्ट डिज़ाइन इसका सिमिलर है ओल्डर मॉडल से, जो कि काफ़ी अच्छा साउंड करता है। बिल्ड क्वालिटी पल्सर्स की मुझे शुरू से ही बहुत अच्छी लगती है और Pulsar सीरीज़ में Pulsar 150 की तो और ज़्यादा अच्छी, क्योंकि टैंक इसमें सॉलिड मेटल का मिलता है और देखने में भी बाइक काफ़ी रफ एंड टफ नज़र आती है। बस लॉन्ग टर्म रिव्यूज़ से पता चला है मुझे कि इसके हैंडल बार की जो पेंट क्वालिटी है वो थोड़ी लो रहती है और एजेस पर से क्रैक होकर पेंट निकल जाता है, फिर वहाँ से सिल्वरी जो अंदर का स्टील रहता है वो दिखता है, जिससे कि पता चलता है कि colour quality up to the mark नहीं है, लेकिन बिल्ड क्वालिटी बाइक की रफ एंड टफ देखने को मिलती है। इंस्ट्रूमेंट कंसोल देखें तो इसमें पार्ट डिजिटल क्लस्टर देखने को मिलता है, जिसमें एनालॉग टैकोमीटर यानी कि RPM metre और बाकी सब फीचर्स डिजिटल देखने को मिलते हैं। Digital speedometer, digital odometer, fuel gauge, low battery indicator, twin trip meters, side stand indicator, shift light, ABS light और न्यूट्रल गियर इंडिकेटर इसमें देखने को मिलता है। गियर पोजीशन इंडिकेटर इसमें देखने को नहीं मिलता है, जो कि इंडिकेट करता है कि बाइक किस टाइम कौन से गियर पर चल रही है, जो कि बिगिनर राइडर्स के लिए एक काम का फीचर होता है और जो कि अपाचे में देखने को मिलता है। इंस्ट्रूमेंट कंसोल इसका ओवरऑल बेसिक फीचर्स से लोडेड है और देखने में भी काफ़ी अट्रैक्टिव और स्पोर्टी नज़र आता है। ऑलमोस्ट इसमें बेसिक फीचर्स सब मिल जाते हैं, कोई कमी इसमें नहीं देखने को मिलती। इंजन देखें तो मैंने ये बाइक राइड करी, पिकअप बाइक का काफ़ी अच्छा लगा मुझे। मिड रेंज परफॉर्मेंस भी अच्छा है इसका, गियर शिफ्ट्स स्मूथ हैं और क्लच फील Yamaha और Honda से कंपेयर करने पर थोड़ा सा टाइट फील हुआ इसमें मुझे।
इसमें 149.5 cc का एयर कूल्ड इंजन मिलता है जो कि मैक्स पावर 14 PS की प्रोड्यूस करता है और मैक्स टॉर्क 13.4 न्यूटन मीटर्स का। इसमें आपको ट्विन स्पार्क DTSI technology देखने को मिलती है और इसी की वजह से इसमें ट्विन स्पार्क इग्निशन सिस्टम देखने को मिलता है। ये इंजन 5 स्पीड गियरबॉक्स के साथ मेटेड है। कार्बोरेटर पे ये इंजन वर्क करता है और फ्यूल इंजेक्शन इसमें नहीं मिलता, जो कि Yamaha FZ और TVS Apache RTR 164V में देखने को मिल जाता है और फ्यूल इंजेक्शन की वजह से माइलेज और पावर में थोड़ा सा इंक्रीमेंट हो जाता है। माइलेज की बात करें तो इसका क्लेम्ड माइलेज तो नहीं है, लेकिन ओनर से रिपोर्टेड है इसका माइलेज 45 से 55 के बीच में और माइलेज मेनली आपकी राइडिंग कंडीशंस पर डिपेंड करता है। मैं माइलेज की एक वीडियो ऑलरेडी बना चुका हूँ कि कैसे आप अपनी बाइक का माइलेज इंक्रीज़ कर सकते हैं, तो वो वीडियो आप ज़रूर वॉच करें चैनल पर जाके, या फिर उसका लिंक नीचे आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। सस्पेंशन सेटअप देखें तो इसमें फ्रंट टेलीस्कोपिक सस्पेंशन मिलता है 37 mm के फोक्स के साथ और rear adjustable nitrox filled suspension इसमें मिलते हैं। दोनों सस्पेंशंस काफ़ी अच्छा वर्क करते हैं स्मूथ राइड प्रोवाइड करने के लिए। सीट इसमें देखें तो स्प्लिट सीट सेटअप आपको इसमें देखने को मिलता है और सीट कुशनिंग मुझे काफ़ी अच्छी लगी इसकी, ना ज़्यादा सॉफ्ट है और ना ही ज़्यादा हार्ड, एकदम परफेक्ट सीट कुशनिंग है राइडर और पिलियन के बेस्ट कंफर्ट के लिए। सीटिंग पोस्चर इसका अपराइट है और हैंडल बार की तरफ थोड़ा सा लीन्ड है, जिससे दिखने में तो ये स्पोर्टी भी लगता है और साथ ही साथ कंफर्ट भी मिलता है। लेडीज़ कंफर्ट इस बाइक का अच्छा लगा मुझे ये देख के कि इसकी जो स्प्लिट सीट्स हैं उनमें हाइट का ज़्यादा डिफरेंस नहीं है, जैसे कि दूसरी बाइक्स में राइडर की सीट ज़्यादा नीचे होती है और पिलियन की काफ़ी ऊपर कर दी जाती है। Yamaha R15 version 2 एक इसका एग्जाम्पल है। इनमें वो केस नहीं है इस बाइक में और पिलियन सीट का साइज़ भी अच्छा बड़ा है, तो लेडीज़ कंफर्ट भी अच्छा है और फैमिली वाले लोग ये बाइक आराम से ख़रीद सकते हैं और वो फैमिली को बैठा के फिर ट्रैवल भी कर सकते हैं अच्छे कंफर्ट के साथ। कर्ब वेट इस बाइक का 144 kg का है, जो कि डिसेंट है और ज़्यादातर 150 cc bikes का इतना ही वेट होता है। ट्रैफिक राइडिंग के हिसाब से ही अच्छी है ये बाइक। फ्रंट टायर इसका 90/90 का है और रियर टायर इसका 130/70 का है। टायर्स इसमें मुझे थोड़े पतले लगे हैं देख के, वहीं Honda हॉर्नेट, Yamaha FZ और Suzuki जिक्सर के टायर ज़्यादा ग्रिपी देखते हैं। इसी वजह से इसके जो टायर्स हैं वो स्ट्रीट राइडिंग के लिए तो अच्छे हैं, लेकिन कॉर्नरिंग कैपेबिलिटीज़ बाइक की उतनी ज़्यादा परफेक्ट नहीं कह सकते। ब्रेकिंग देखें तो फ्रंट डिस्क इसमें 260 mm की मिलती है और रियर डिस्क 230 mm की। फ्रंट ब्रेक काफ़ी पावरफुल है और रियर ब्रेक भी इसका पावरफुल तो है, लेकिन तेज़ दबाना पड़ता है ब्रेकिंग रिस्पॉन्स के लिए। रियर ब्रेक का उतना अच्छा और फास्ट ब्रेकिंग रिस्पॉन्स नहीं है।
अब इसमें ABS तो मिलता है तो स्किडिंग के चांसेस कम हो जाते हैं, स्पेशली बारिश के टाइम बाइक में ज़्यादा एक्सीडेंट होते हैं, लेकिन अब ABS आने की वजह से स्किड नहीं होगी बाइक। फ्यूल टैंक कैपेसिटी इसकी 15 लीटर्स की है, जो कि सभी 150 सीसी बाइक्स के मुकाबले काफ़ी अच्छी कह सकते हैं और कह सकते हैं कि बेस्ट इन the segment है। ग्राउंड क्लियरेंस इसका 165 mm का है, जो कि काफ़ी है और सफिशेंट है इंडियन स्पीड ब्रेकर्स क्लियर करने के लिए। व्हील बेस इसका 1345 mm का है, जो कि लॉन्गर व्हील बेस है और लंबे और लॉन्गर व्हील बेस की वजह से बाइक हाईवेज पर काफ़ी स्टेबल रहती है और स्ट्रेट लाइन स्टेबिलिटी भी बाइक की काफ़ी अच्छी रहती है। सीट हाइट इसकी 785 mm की है, जो कि डिसेंट है एक एवरेज हाइट राइडर के लिए। इसमें आपको दो कलर्स देखने को मिलते हैं, ब्लैक ब्लू और ब्लैक रेड। दोनों कलर्स अच्छे और अट्रैक्टिव दिखते हैं। इस बाइक की एक्स शोरूम प्राइस 87,000 रुपीज़ है और आप लोग ऑन रोड प्राइस कमेंट में ना पूछें क्योंकि वो हर सिटी की अलग अलग होती है और टाइम टू टाइम चेंज होती रहती है। अगर कोई क्वेश्चंस हो तो इंस्टाग्राम पर पूछ सकते हैं, आईडी का लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, वरना कमेंट सेक्शन में भी पूछ सकते हैं, लेकिन इंस्टाग्राम पर आपको जल्दी रिप्लाई मिल जाएगा। तो दोस्तों यही था Pulsar 150 twin disc ABS variant का Review. I hope मैंने पूरी रिक्वायर्ड डिटेल्स इसमें कवर कर ली होंगी और आपको ये Review ज़रूर पसंद आया होगा। तो दोस्तों आज की वीडियो में बस इतना ही। वीडियो पसंद आई हो तो लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। So guys thanks for watching, stay tuned, till then wait for my next upcoming interesting videos.